तो दोस्तों आज बात करेंगे कुछ ऐसी लड़कियों के बारे में जो स्कूटी के साथ तो नए नए एक्सपेरिमेंट करती ही रहती हैं और कुछ ऐसे फ़नी तरीके से राइडिंग करती हैं कि जिनके बारे में देखने के बाद तो आप अपना सर पीट लेंगे, क्योंकि ये लड़कियां नहीं, ये है पापा की परी। जी हाँ, पापा ने इन परियों को स्कूटी दी है खरीद के चलाने के लिए, तो ये परियां उसे किस तरीके से चलाती हैं उसके बारे में आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं। तो हमारे पास है कुछ ऐसी ही videos के कलेक्शन जिनमें इन पापा की परियों ने उस स्कूटी की तो माँ बहन एक कर दी है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, ये लड़की अपनी फ्रेंड से मिलने जा रही है, लेकिन अपनी स्कूटर को पार्क कहाँ कर रही है? जी, बीच रोड पर। अब इन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है कि इनकी स्कूटर कहाँ पर पार्क हो रही है, चाहे बीच रोड हो या फिर एयरपोर्ट का रनवे। अब चाहे बस आए या फिर ट्रक आए, इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये रोड तो इनके बाप की है ना, पापा की परी। जी हाँ, ये है पापा की परी। और ये तो कुछ भी नहीं है, ये लड़कियां इंडिकेटर किसी और साइड देती हैं तो मूर्ति किसी और साइड है। लेकिन आज हम इनके बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि ये तो आप अक्सर देखते ही रहते होंगे। ये तो ट्रैफिक रूल तोड़ के पुलिस वाले को कई किलोमीटर तक घसीट सकती हैं और उसके बाद सबसे बड़ी बात ये गलती भी नहीं मानेंगी, चार पांच शब्द खरी खोटी उनको सुनाकर ही जाएंगी। ये है पापा की परी। अब इनको देखो, स्कूटी सीखने की इतनी चुल मची है कि किसी से फर्क नहीं पड़ता, ये अकेले ही सीख लेंगी। वाह वाह, क्या बात है। मतलब अगर सीखना ही था तो किसी एक्सपर्ट को अपने साथ ले लेती, लेकिन नहीं, इन्हें तो ऐसे ही सीखना है। भाई मोड़ पे रॉन्ग साइड मुड़ने का मतलब तो समझ में आता है, लेकिन ना मुड़कर सीधे जाने का क्या लॉजिक है, ये मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। वाह वाह, क्या बात है, मतलब सीधा अंदर। भाई गलत ड्राइविंग तो समझ में आता है, लेकिन इस तरीके की स्कूटी को उड़ाने का क्या मतलब है। वाह, एक राउंड फटाक से। अब ये पापा की परी ही नहीं, पापा की जो पत्नियां हैं ना, वो भी अपनी स्कूटी को उड़ाने में कम नहीं है। अब इन्हें ही देख लीजिए, स्कूटी को तो पार कर रही हैं, लेकिन अचानक से इनके मूड में आता है नहीं हम पार्क नहीं करेंगे, हम तो सीधा उड़ा के दुकान के अंदर डाल देंगे अपनी स्कूटी। वाह वाह, इस तरीके की ड्राइविंग देख के तो मुझे सिर्फ एक ही सवाल आता है कि आखिर इन्हें स्कूटी दिलाता कौन है भाई, क्यों दिलाता है। अब इस आंटी को ही देख लीजिए, स्कूटी सीखने की इतनी चुल मची है कि स्कूटी लेके सीधा खंभे से टकराई। वाह वाह, क्या बात है। अब भाई आप लोग भी इन आंटियों को देख के इन्हें हल्के में मत लीजिएगा, ना ना, इन्हें देखिए क्या डांस हो रहा है स्कूटी पे। हालांकि कुछ लोग तो सक्सेस हो जाते हैं, लेकिन इनके डांस को देखने के बाद जो papa ki pariyan कॉपी करती हैं ना, वो तो देखने लायक है भाई। इन्हें देखिए, आंटी के डांस को कॉपी करती हुई, ड्राइविंग करती हुई ये बालिकाएं, वाह क्या ड्राइविंग डांस है भाई, तालियां तालियां।
अब भाई हो सकता है कि आप लोग को लगे कि पापा की परियों को स्कूटी चलाने में कोई दिक्कत होती होगी, लेकिन नहीं, इन्हें तो पार करने में भी दिक्कत होती है। अब इन्हें ही देखिए, एक स्कूटी को पार करने में इतनी मशक्क़त तो मैंने आज तक नहीं देखी। इन्हें अपनी स्कूटी को पार करने के लिए इतनी जगह चाहिए ना कि उसमें एक अनपढ़ ड्राइवर अपने ट्रक को चार बार गोल गोल घुमाएगा, लेकिन ये अपनी स्कूटी को पार्क नहीं कर पा रही हैं। भाई क्या बात है, इतने में तो ये ऐसा लगता है कि ये स्कूटी नहीं हवाई जहाज़ पार कर रही हूँ। इतनी मशक्क़त के बाद जब ये परियां अपनी स्कूटी लेके निकलती हैं ना तो उनका यही हाल होता है जैसे इन मैडम का हुआ। वाह, सीधा नाली में, क्या बात है। ऐसी ड्राइविंग तो मैंने आज तक नहीं देखी जैसी ये महिला एक अंकल को बार बार ठोंकती है। एक बार ठोकी फिर ठोकी, लेकिन मन नहीं भरा तो बार बार ठोकी। इन पापा की परियों को तो पापा की हड्डियां तोड़ने में ही मज़ा आता है। क्या बात है भाई। अब देखो यार, अगर तुम लोग को इन पापा की परियों की वीडियो देखने के बाद मज़ा आ रहा हो ना तो इस वीडियो को लाइक मारो यार, और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो। और अब जाते जाते इस महान पापा की परी को भी देख लीजिए जो दर्शन करने के लिए तैयार हो रही है और अभी स्कूटी लेके सीधा मंदिर में जाएगी। नहीं पता आपको, देखिए कैसे जाती है, सीधा वहाँ से फ्लाई करेंगी ना तो सीधा भगवान के पास ही लैंड करेंगी। और इनकी स्कूटी स्टार्ट होती है और ये पहुँचती है सीधा मंदिर में, मत्था टेकते हुए शिव जी भी प्रसन्न हुए पापा की परी से। तो भाई इन पापा की परियों के बारे में तुम्हारी क्या राय है, तुम कमेंट करो। और हाँ, इस वीडियो का मकसद किसी भी लड़की की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, तो इन पापा की परियों को भूल जाओ और smile karo, smile karo.